पापा की सीख अंजली बेटा बोलो बोलो मेरी गुडिया इतनी उदास क्यूं है मैं मीनू की वज़ा से इतनी उदास हूं पापा उदास होने की कोई जरूरत नहीं उससे दूर रहो याद रखो हमेशा उनी लोगों के साथ रहो जो तुमें पसंद करते हैं और जिनके साथ खेलना तुमें अच्छा लगता है मीनू को तुमें परिशान करने का कोई मौका ही मत दो पापा की बातें मानो अंजली पर बैटरी के तरह काम करती थी उदर बैटरी डाली और इधर अंजली बड़ी से बड़ी जंग लड़ने के लिए भी तेयार आखिर स्कूल जाना भी तो अंजली के लिए किसी जंग से कम नहीं था अंजली दा वॉरियर को मीनू का सामना जो करना था आउट अ मेधक जैसी आखो वाली लड़की आज टिफिन में क्या लाई हो मुझे परिशान मत करो जाओ यहां से स्कूल में जितना डर अंजली को मीनू से लगता था उतना ही अच्छा उसे अपने तीन दोस्तों से मिल कर लगता था राजू, चुटकी और वरुन हमेशा अंजली के साथ रहती थे उसकी मदद करती थे मीनू का अंजली को इस तरह परिशान करना उसके दोस्तों को बिलकुल अच्छा नहीं लगता था जब-जब मीनू अंजली को तंग करती वरुन अंजली को उसे सबक सिखाने को कहता वरुन को अंजली का यूँ चुप रहना बिलकुल अच्छा नहीं लगता था तुम्हें भी उसे धक्का देना चाहिए था अंजली तुम हमेशा चुप क्यों रह चाती हो पापा कहते हैं मिनू पर ध्यान मत दो आज टीचर से उसकी शिकायत करके रहेंगे नहीं चलो ना चलते हैं अंजली के स्कूल जाने के दो ही कारण होते थे पहला कारण था अपने तीनों बेस्ट फ्रिंज से मिलना उनके साथ तोड़ी सी पढ़ाई और ठेर सारी मस्ती करना और दूसरा कारण मम्मी का दिया हुआ टेस्टी लंच तीनों दोस्तों के साथ शेर करना सीमा टीचर की क्राफ्ट और म्यूजिक क्लास के बाद सबको बहुत जुरों से भूख लगती और जब लंच होता तो चारों दोस्त मिलकर लंच के लिए दोड़ते ओह बिचारी अंजली का टिफिन गेर गया अब अंजली क्या खाएगी लेकिन शैतान मीनों अंजली को कोई न कोई शैतानी करके परिशान कर ही देती थी शैतान लड़की अभी बताती हूँ रुको छुटकी कोई बात नहीं उसे जाने दो वो मीनों तुमें हमेशा तंकरती है और तुम हमेशा उसे छोड़ देती हो ये तो ठीक नहीं है अंजली अगर तुम उसे हमेशा इसी तरह छोड़ दोगी तो वो तुमें तंकरना बंद नहीं करेगी लेकिन अंजली भी अपने पापा की बेटी थी उसने कभी मीनों पर पलट कर गुसा नहीं किया और अपने दोस्तों को भी हमेशा ऐसा करने सी रोका पापा कहते हैं कि हम जितना मीनों की बातों पर ध्यान देंगे वो हमें उतना ही चुड़ाएगी और उसे मार कर या जवाब दे कर हम उसके जैसे ही बन जाएंगे हमें उस जैसा नहीं बनना चुटकी चलो, क्लास का टाइम होने वाला है ठीक है, तुम मेरे टिफिन में से खा लू मीनों अंजली को रोज परिशान करती थी और अंजली को इस तरह सहते रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था एक दिन अंजली ने सूचा कि क्या पापा की बात मान कर वो सही कर रही है इतने में सीमा टीचर की क्लास शुरू हुई शायद उस दिन स्कूल जाने की सबसे अच्छी बात सीमा टीचर की वो क्लास ही थी जिसने अंजली के लिए सब कुछ बदल दिया बच्चों, कल की क्लास में हम सब कुछ खास सीखेंगे उसके लिए आप सभी को कल अपने-पने खिलोने लाने होंगे हाँ, अगर कोई चाहे तो क्लास में छोटे पौधे भी ला सकता है ऐसा करके हम सब एक दूसरे को और भी अच्छे से जान पाएंगे उस दिन अंजली ने घर जाने पर सोचा कि आज वो पापा से साफ साफ कह देगी कि अब उससे मीनू का व्यवार बिल्कुल सहा नहीं चाता अंजली, तुमारे गुटने पर चोट कैसे आई? मीनू की वज़ा से, आज उसने सुभा जोर से धक्का दिया और मुझे चोट लग गई लेकिन जैसा आपने कहा था, मैंने उसे कोई जवाब नहीं दिया वरुन कह रहा था कि मुझे भी उसे धक्का देना चाहिए था तुमने बिल्कुल ठीक किया मुझे अपनी प्यारी सी बेटी पर गर्व है तुम्हें मीनू नहीं पसंद क्योंकि वो तुम्हें मारती है तंग करती है और हमेशा खुद का सोचती है तुम्हारे उसे मार देने पर भी ये समस्या नहीं सुलजेगी क्योंकि वो मीनू है और तुम अंजली हो, तुम लकी हो कि तुम्हें इतने प्यारे दोस्त और प्यार करने वाले मम्मी पापा मिले हो सकता है मीनू के साथ ऐसा ना हो इसलिए कभी मीनू पर हाथ नहीं उठाना अंजली को पापा की बात भी गलत नहीं लगी उसने सूचा कि हो सकता है मीनू के ऐसे व्यवहार के पीछे सच में कोई कारण हो मुझे इस बारे में अंजली की मा और सीमा टीचर से बात करनी चाहिए अगले दिन का सब बच्चों को बड़ी ही पीसबरी से इंतजार था सब बच्चे अपने अपने सौफ्ट टॉज स्कूल लेकर आने वाले थे अंजली ने एक रात पहले ही अपने अप्पू गप्पू को तयार कर लिया था और जब अंजली स्कूल गई तो देखा कि पूरी क्लास मानो जू बने हुई है कोई अपना हाथी लाया था तो कोई शेर और कोई-कोई तो अपना कच्छुवा लाया था क्लास में बच्चों के अलावा बंदर, भालू, शेर और कच्छुवा भी एक दूसरे के दोस बन रहे थे सब बच्चे अपना अपना खिलोना लेकर उस दिन क्लास में पहुंचे सिवाए मीनू के मेरी प्यारी बिल्ली, तुम्हारे अप्पु गपु से मिलना चाहती है इसका नाम बिल्लू है बहुत भूक लगी है जे हो सकता है अप्पु गपु को खाकर बिल्लू का पेट भर जाए अंजली को लगा कि आज तो मीनू का बिल्लू उसके अप्पु गपु को खाकर ही दम लेगा कि तभी वरुन जोर सी चीखा आह बिल्ली हटाओ इसे, मुझे बिल्ली से डर लगता है, हटाओ कोई मेरी बिल्ली की मदद करो, उससे नीचे उतारो कोई मीनु की मदद के लिए आगे नहीं आया और आता भी कैसे, बिल्लो इतना ऊपर चड़के बैठ गया था किसी बच्चे को पेड पर चड़ना आता ही नहीं था अंजली को मीनू को दुखी देख कर बड़ा दुख हुआ चिंता मत करो मीनू, बिल्लू वरुन की आवाज सुनकर और हम सब को देख कर केवल डर गया है बिल्लू की मियाव सुनकर अंजली का दिमाग दौडने लगा और फिर आईडिया, मुझे एक तरकीब सुजी है जिससे बिल्लू अभी नीचे आजाएगा सच? अंजली दोड़ कर सीमा टीचर के पास गई टीचर, टीचर, क्या मुझे स्कूल के किचन से थोड़ा दूद मिल सकता है? मुझे मीनू के बिल्लू को पेड़ से उतारना है सीमा टीचर को अंजली ने सारी बात बताई और उन्होंने काका से कहकर अंजली के लिए थोड़ा सा दूद मंगवाया थैंक यू टीचर, बिल्लू, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई, टेस्टी मलाई वाला दूद थैंक यू अंजली, मैंने हमेशा तुम्हारे साथ बहुत बुरा वहवार किया, तुम्हें तंग किया, तुम्हें चोट पहुचाई, मुझे प्लीज माफ कर दो कोई बात नहीं, तो क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? विर्कल, और उस दिन के बात से अंजली और मीनू बेस्ट फ्रेंज हैं, मीनू अंजली की ही नहीं, अब सब की अच्छी दोस्त है, और इनकी दोस्ती पूरे स्कूल में मश्हूर है उस दिन अंजली को एहसास हुआ कि उसके पापा सही कहते थे, बुरे व्यक्ति के साथ बुरा व्यवार करने से कभी प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं होती, हमारे द्वारा किया अच्छा व्यवार, एक बुरे व्यक्ति को भी उसकी पुराई का एहसास करा सकता है अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आ रहे हैं, तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें